बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बेटा आज सेकंड ईयर MATHEMATICS में हम MODEL PAPER जो आया है 2023 का, उसके MCQ डिस्कस करते हैं। थोड़े काफ़ी थोड़े चेंज से MCQ हैं, एक मरतबा आप प्रॉपर तौर पे देख लें तो उम्मीद है इसमें से चंद MCQ इस साल फाइनल पेपर में पूछे जाएंगे। अब bijective function, bijective function f f inverse x किसके बराबर होता है? बाइजेक्टिव फंक्शन उस फंक्शन को कहते हैं जिसका इन्वर्स मालूम किया जा सके। अगर आप किसी फंक्शन का इन्वर्स फंक्शन मालूम कर लेते हैं तो वो बाइजेक्टिव फंक्शन होगा। चेक कैसे किया जाता है? फंक्शन की जगह एफ इन्वर्स एक्स ये हमेशा एक्स के बराबर होता है। ये बात याद रखें, ये वेरिफिकेशन है कि फंक्शन का inverse function of inverse function equal है एक्स के, तो ये जो है ये इसका रिज़ल्ट आ जाएगा। आई होप ये क्लियर है। ये तो बड़ी फेमस सी आपके पास क्वेश्चन है, लिमिट एक्स टेंड्स टू ज़ीरो, आपने पढ़ा साइन फाइव एक्स, नीचे भी फाइव एक्स लिखा हुआ हो तो और लिमिट टेंड्स टू ज़ीरो हो तो इसका जवाब वन के बराबर होता है। तो यहाँ लिखा हुआ है sine two x upon three, नीचे भी मैं टू एक्स अपॉन थ्री बनाऊँगा, टू एक्स अपॉन थ्री, नीचे मैंने टू बाय थ्री लिखा तो बैलेंस करने के लिए ऊपर भी टू बाय थ्री लिख प्लेस किया जाएगा। बेटा ये पूरा एक्सप्रेशन बाय फार्मूला वन के बराबर होता है, ये टू बाय थ्री अपनी जगह रहा तो कंप्लीट आंसर आपको मिल गया टू अपॉन थ्री के बराबर, इसका कंप्लीट जवाब हो गया। आई आई होप ये बात क्लियर है आपको, सही। अब आइए एक लाइन की इक्वेशन गिवन है y equal to m x plus b. अगर ये लाइन ओरिजिन से पास हो जाए, एक लाइन है y equal to m x plus b, और अगर ये लाइन ओरिजिन यानी ज़ीरो कॉमा ज़ीरो से पास हो जाए तो आप सब्स्टिट्यूट कर दें, y की जगह ज़ीरो रिप्लेस कर दें, x की जगह ज़ीरो, b अपनी जगह रहेगा, ये ज़ीरो हो गया, ये ज़ीरो, b आ गया, तो ज़ीरो इक्वल टू बी, तो b का जवाब जो है वो ज़ीरो के बराबर होगा। अगर कोई लाइन ओरिजिन से पास हो रही है तो ओरिजिन के कोऑर्डिनेट उसको वेरीफाई करेंगे, उससे आप b की वैल्यू निकाल सकते हैं। आई होप ये क्लियर है। आगे बढ़ते हैं बेटा।
आगे कहा जा रहा है a perpendicular drawn from a point to a line is called. एक परपेंडिकुलर है ड्रॉन फ्रॉम अ पॉइंट, एक पॉइंट आपके पास है। अब यहाँ से क्या करना है बताइए, परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है टू अ लाइन, ये लाइन हमारे पास है, तो क्या करना है, अब perpendicular drawn from a point, इस पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया गया, ये परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। इस लाइन को जो परपेंडिकुलर लाइन है बेटा, इस लाइन को एल्टीट्यूड का नाम देते हैं। क्या कहते हैं इसको हम? एल्टीट्यूड का नाम देते हैं, जो परपेंडिकुलर ड्रॉ किया जाता है किसी भी पॉइंट से किसी भी लाइन के ऊपर। अब यहाँ line which passes through the point of intersection of two line, एक लाइन जो point of intersection of two line L one L two से पास हो रही है, के कांस्टेंट है, ये हमारे पास लाइन एल वन है, ये लाइन एल टू है, एक और लाइन जो इनके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से पास हो रही है, इसका फार्मूला हमने पढ़ा L one plus of K L two equal to zero. इससे मुतालिक क्वेश्चंस भी किए गए। तो यहाँ तो ऐसा ऑप्शन लिखा हुआ नहीं है, क्या करें, थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। एल वन बराबर होगा माइनस के L two, L one upon L two ये बराबर होगा माइनस के। तो इस तो ये जो फार्मूला है L one plus K L two, इसका अल्टरनेटिव फार्मूला है L one upon L two is equal to minus K. तो ये ऑप्शन जो है वो आ, आपका करेक्ट आंसर होगा। सही बात है। आगे बढ़ते हैं हम। द कंबाइंड इक्वेशन, ये कंबाइंड इक्वेशन आपको गिवन है ऑफ टू स्ट्रेट लाइन, और दोनों straight line passes through the origin, ये लिखी हुई है, बताना है रियल डिस्टिंक्ट है रियल, ये एक्स स्क्वायर, असल में आपसे नेचर पूछी गई है, है ना, रियल हो डिस्टिंक्ट हो, नेचर पूछी गई है। नेचर के लिए हम डिस्क्रिमिनेंट प्रॉपर्टी अप्लाई करते हैं, H square minus A B का फार्मूला अप्लाई करते हैं। इसे कंपेयर तो करो पहले, A x square plus two H x Y plus B Y square equal to zero से कंपेयर करेंगे तो बेटा एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ए है, ए की वैल्यू वन आ गई, एक्स वाई का coefficient two H, two H की वैल्यू माइनस सिक्स, बी की जगह नाइन आ गई, एच की वैल्यू टू डिवाइड होगा minus three. So discriminant property apply करें, H square minus A B, H का मतलब माइनस थ्री का square minus A B, A का मतलब वन, बी का मतलब नाइन, ये आ जाएगा नाइन माइनस नाइन ज़ीरो। अगर डिस्क्रिमिनेंट ज़ीरो हो तो वो लाइंस जो हैं रियल होती हैं और कॉन्सिडेंट होती हैं। कॉन्सिडेंट का मतलब ओवरलैप होंगी। तो इस वक्त हम क्या कहेंगे, लाइंस जो है रियल होंगी और कॉन्सिडेंट होंगी, ओवरलैप हो रही होंगी।
बेटा यहाँ पूछा गया डिफ्रेंशिएट करना है हमें two sine x cos x. इसका एक तरीका तो है टू बाहर लेके you into we लगा दें, लेकिन इसमें आप फार्मूला भी तो अप्लाई कर सकते हैं। याद करें sine two x, sine two x का फार्मूला होता है, है ना, sine two x two sine x cos x. अब साइन की पावर वन, साइन का डेरिवेटिव कॉस टू एक्स हो जाएगा। उसके बाद मल्टीप्लाई करते हुए हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, टू एक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये कॉस टू एक्स आ जाएगा, टू एक्स का डेरिवेटिव टू, टू शुरू में लिख दिया जाएगा टू कॉस टू एक्स। तो हमारे पास इसका जवाब जो मिलेगा वो टू कॉस टू एक्स होगा। इसमें करेक्शन होनी चाहिए, ये two cos two two cos two x के बराबर ये, ये वाला ऑप्शन होगा, हाफ नहीं होगा, ये वाला इसका जवाब सही होगा। I hope ये क्लियर है। उसके बाद देखें बेटा, ये एक्सप्रेशन है, एक्स के साथ डिफ्रेंशिएट करना है, ढूंढें कहीं यहाँ एक्स मौजूद है क्या, three constant, c constant, e constant. तो ये पूरा एक्सप्रेशन जो है डी अपॉन डी एक्स, ये जो थ्री ई की पावर फोर सी, ये पूरा एक्सप्रेशन जो है वो कांस्टेंट है। और बेटा कांस्टेंट नंबर का डेरिवेटिव जो है वो ज़ीरो के बराबर होता है। कांस्टेंट किसी भी शक्ल में हो उसका डेरिवेटिव हमेशा ज़ीरो के बराबर होता है, ठीक। अब आइए, कहा जा रहा है rate of change of y with respect to x. Y आपको गिवन है टू अपॉन एक्स, इसे आप डिफ्रेंशिएट कर लें विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है। ये मिलेगा आपको d y upon d x, two d upon d x, two upon x आ जाएगा। ये आएगा d y upon d x, इसमें बेटा टू बाहर आ जाएगा, वन अपॉन एक्स बचेगा। वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव याद होना चाहिए, minus one upon x square होता है वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव। तो ये d y upon d x ये बराबर है minus two upon x square. इस डी वाई ओवर डी एक्स को क्या नाम देते हैं हम, rate of change of y with respect to x. तो वही पूछा गया rate of change of y with respect to x. तो डी वाई ओवर डी एक्स पूरे एक्सप्रेशन को नाम दिया जाता है। कह रहा है when x equal to half, when x equal to half, half का मतलब ये होगा कि आप d y upon d x लिखेंगे, और जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पर हाफ रिप्लेस कर देंगे, ठीक है। तो ये जवाब आएगा minus two, one upon two का होल स्क्वायर बेटा ये माइनस का टू, वन अपॉन फोर आ जाएगा और शिफ्ट करेंगे जवाब आएगा माइनस का एट। तो डी वाई और डी एक्स का जवाब जो है माइनस एट। तो ऑप्शन आपके पास जो है ये माइनस एट वाला ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर है। अच्छा बेटा, ये एक फार्मूला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आपने याद रखना है। एक्स में डेल्टा एक्स ऐड कर दिया जाए तो इसका जवाब under root x plus under root x का derivative one upon two under root x साथ में डेल्टा एक्स होता है। तो ये जो है ये इसका जवाब है, आप इसको याद रखें, ये एक फार्मूला है जो आपने याद रखना है, ठीक है। अब आइए इसके बाद यहाँ इंटीग्रेट करना है हमें एक एक्सप्रेशन को two L N A sine B d y. Important बात है, मोस्टली क्वेश्चन हमने डी एक्स के किए हैं, यहाँ डी वाई है। Two constant, L N A भी कांस्टेंट, साइन बी भी कांस्टेंट, एक्स मौजूद नहीं है तो कांस्टेंट, कांस्टेंट सारी टर्म बाहर आ जाती हैं। L N A sine B, ये एक्सप्रेशन मिलेगा डी वाई, और डी एक्स का इंटीग्रल एक्स, डी वाई का integral y, L N A sine B और डी वाई का इंटीग्रल वाई। तो ऐसा ऑप्शन कहीं लिखा हुआ है, इसको टू वाई भी पढ़ सकते हैं, इसको two y L N A sine B भी पढ़ सकते हैं। इन्होंने कांस्टेंट नहीं लगाया, हम भी नहीं लगाते। Two y L N A sine B, two y L N A, two y L N A sine B, I think ये गड़बड़ है, साइन बी। तो ये वाला जवाब जो है वो इसका जैसे ही होगा टू वाई एल एन। ये लिखिए आपके पास general equation of differential equation, ये डिफरेंशियल इक्वेशन है d y upon d x is equal to one, separating variable कर लें, डी वाई बराबर होगा डी एक्स के। अब आप इसे इंटीग्रेट कर लें, डी वाई ये आ जाएगा डी एक्स के बराबर आ जाएगा, डी वाई का इंटीग्रल वाई, डी एक्स का integral x plus integral constant c ले लें, सही, प्लस इंटीग्रल कांस्टेंट सी। इस एक्स को यहाँ शिफ्ट कर दें, y minus x is equal to c. हमारे पास एक्स माइनस वाई है, मल्टीप्लाई कर दें, माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दें, minus y plus x minus c या x minus y, minus c constant है, इसको हम सी कह लें और न्यू कांस्टेंट का नाम दे दें। न्यू कांस्टेंट जो है माइनस सी के बराबर है, तो ये ऑप्शन जो है हमारे पास x minus c is equal to zero होगा। अगर टू सी होता तब भी हम सी कह सकते थे, सी में कुछ गड़बड़ हो जाए तो उसको हम नया कांस्टेंट का नाम दे सकते हैं।
Length of tangent drawn any point on the circle. अब ये सर्कल है, एक पॉइंट बाहर आउटसाइड वाक़ है, यहाँ से लाइन ड्रॉ करेंगे तो ये लाइन टेंजेंट लाइन कहलाएगी। इस टेंजेंट लाइन का फार्मूला वैसे तो हमारे पास होता है, अगर ये point x one y one है तो इसका फार्मूला हमने पढ़ रखा है x one square y one square two g x one plus two f y one plus of E. लेकिन क्या है यहाँ पे लेंथ ऑफ टेंजेंट मालूम करनी है, ड्रॉन फ्रॉम एनी पॉइंट, एक पॉइंट बाहर मौजूद है एक्स वाई, इस पॉइंट से यहाँ तक का टेंजेंट मालूम करना है। तो बाकायदा बहुत लंबी चौड़ी कैलकुलेशन है, तो इसको बस याद रखिएगा। इसका जवाब जो है वो under root of E, integration में अंडर रूट यहाँ पर मौजूद है, यहाँ पे भी अंडर रूट मौजूद है, तो इन दोनों में से कोई एक जवाब होगा। इंटीग्रेशन में हम प्लस सी लगाते हैं बेटा, यहाँ पे माइनस सी लगा देंगे, ये याद रखिएगा। इसकी बहुत हैवी कैलकुलेशन है, चार पेज की कैलकुलेशन है, आपने बस याद रखेंगे इसको। आगे बढ़ते हैं हम। पैरामेट्रिक इक्वेशन, एक सर्कल आपके पास मौजूद है, इस सर्कल में एक पॉइंट है, उसके कोऑर्डिनेट एक्स कॉमा वाई, इसका रेडियस आर के बराबर हो, तो एक्स बराबर है r cos theta, y equal है आर साइन थीटा। इन दोनों इक्वेशन को कंबाइन तौर पे क्या कहते हैं हम, पैरामेट्रिक इक्वेशन का नाम देते हैं। अब हमारे पास इस क्वेश्चन में जो है वो पॉइंट दिया हुआ है three comma four, x square y square twenty five, twenty five का मतलब रेडियस फाइव के बराबर होगा। एक्स की वैल्यू थ्री है, आर की वैल्यू फाइव है, कॉस थीटा आ जाएगा। वाई की वैल्यू फोर है, रेडियस की वैल्यू फाइव है, साइन थीटा। तो इन दोनों इक्वेशन को पैरामेट्रिक इक्वेशन करेंगे। Three four, three equal to five cos theta, three is equal to five cos theta, four is equal to five sine theta. तो ये ऑप्शन जो है वो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। देखिएगा इसको। अब कहा जा रहा है a point where a parabola meet its axis, ये पैराबोला हमने बनाया। अब ये पैराबोला जो है बताइए कहाँ मीट कर रहा है, ये इसकी एक्सिस कहलाएगी, एक्सिस ऑफ पैराबोला। ये पैराबोला अपनी एक्सिस से यहाँ पे मीट करता है और ये वाला पॉइंट क्या कहलाता है, वर्टेक्स कहलाता है। पैराबोला अपनी एक्सिस से यहाँ मीट करता है तो ये वाला पॉइंट क्या कहलाएगा बताइए, वर्टेक्स कहलाएगा। ई अगर 1.5, 1.5 का मतलब 1 से ग्रेटर हो तो ऐसी शेप को हम नाम देते हैं हाइपरबोला। अगर ई की वैल्यू 1.5 1 से ग्रेटर हो तो ऐसी शेप को हाइपरबोला का नाम देते हैं।
अब कहा जा रहा है वेक्टर अलजबरा में इसकी वैल्यू निकालें, I cross J, J cross I. आप जानते हैं एक साइकिल बनाया जाता है, एंटी क्लॉक डायरेक्शन में आई लिखते हैं, जे लिखा जाता है और के लिखा जाता है, ठीक है। आई क्रॉस जे, फिर इसका क्रॉस प्रोडक्ट ले लेंगे हम जे क्रॉस के, ठीक है। अब बताएं आई का जे के साथ क्रॉस प्रोडक्ट के के बराबर आ जाएगा, जे का के के साथ क्रॉस प्रोडक्ट आई के बराबर आ जाएगा। अब के का आई के साथ डॉट प्रोडक्ट जे के साथ आ जाएगा, तो इसका जवाब जो है वो जे मिलेगा। बुक में, अ, अ, पेपर में इसका जवाब आंसर नहीं दिया हुआ, तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद देखें कहा जा रहा है unit vector in the direction. एक वेक्टर आपको गिवन है three comma minus two comma seven, इस वेक्टर को मैं यूँ लिख सकता हूँ three I minus two J plus seven K लिख सकते हैं। इसका मैग्नीट्यूड निकालना चाहें, है ना, इसका मैग्नीट्यूड निकालना चाहें, आई कंपोनेंट का स्क्वायर नाइन लाजमी प्लस माइनस टू का स्क्वायर फोर लाजमी प्लस फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन, फिफ्टी एट और सिक्सटी टू आ जाएगा। और ए कैप का फार्मूला होता है, ए कैप का फार्मूला है वेक्टर को डिवाइड कर देंगे मैग्नीट्यूड से, वेक्टर को डिवाइड कर देंगे मैग्नीट्यूड से। वेक्टर की वैल्यू आ गई three I minus two J plus of seven K, और डिवाइड कर देंगे मैग्नीट्यूड यानी सिक्सटी टू से, तो ये ऑप्शन जो है हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए semi major axis, semi major, major axis, major axis की लेंथ को हम टू ए से शो करते हैं, सेमी मेजर एक्सिस की लेंथ को ए से शो करते हैं। तो पहले तो इसको डिवाइड कर देंगे सिक्स से, वाई स्क्वायर अपॉन थ्री आ जाएगा, सिक्स से डिवाइड कर देंगे x square upon two is equal to one. अब ये हाइपरबोला है, कंपेयर कर लिया जाएगा y square minus x square. Hyperbola में हमेशा पहला नंबर ए स्क्वायर, दूसरा नंबर बी स्क्वायर होता है। तो ए स्क्वायर की वैल्यू क्या आ गई बताइए, थ्री, बी स्क्वायर की वैल्यू क्या आ गई टू। बच्चों ए की वैल्यू आ गई रूट थ्री, बी की वैल्यू आ गई रूट टू। आपको क्या मालूम करना है, semi major axis, semi major axis, इसका फार्मूला क्या बताया हमने आपको, मॉडुलस ऑफ ए, ए की वैल्यू क्या आ गई अंडर रूट ऑफ थ्री, तो आपका जवाब जो है वो under root three. I hope ये क्लियर है।
और उम्मीद है कि आपको जो है ये MCQ समझ में आए होंगे। एक से दो मरतबा देखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अपने कमेंट से आगाह करें। अपना ख्याल रखें। Thank you.